हे फ्रेंड्स, तो क्विक अपडेट में बात करते हैं vikrant rona के रिलीज हुए टीजर के बारे में, जो कि एक्चुअल में इस फिल्म के आने का यानी कि इसकी रिलीज डेट का टीज देता है कि अब ये फिल्म पैन इंडिया के लेवल पर या फिर कहूँ वर्ल्ड वाइड 28 जुलाई की रिलीज डेट पर सेट है। जिस फिल्म के कंटेंट में दम है ये बात तो बहुत ही क्लियर है, जिसका हिंट हमें फिल्म के मोशन पोस्टर से लेकर टीजर तक में पहले दिया गया था, लेकिन कोविड के चलते ये फिल्म एक डिले पर थी और अब फाइनली 28 जुलाई की ये रिलीज डेट ये कंफर्म कर देती है कि मेकर्स पूरी तरीके से रेडी है अपने इस कंटेंट को लोगों के सामने रखने के लिए। और अब इसका ये रिलीज हुआ रिलीज डेट का टीजर भी इस बात की कंफर्मेशन कर देता है कि केजीएफ चैप्टर 2 के बाद कन्नड़ा इंडस्ट्री से एक और उसी के लेवल की फिल्म निकल कर आ रही है, जिसे अपने कंटेंट पर बहुत ही ज्यादा भरोसा है। और ये चीज फिर से कहूंगा कि इसका टीजर प्रॉमिसिंग कर रहा है, लेकिन कितना उसका तो पता ऑफिशियली इस फिल्म के ट्रेलर के रिलीज होने के बाद ही चलेगा कि असल में फिल्म का प्लॉट किस तरीके की स्टोरी को हमारे सामने रख रहा है, क्योंकि जितने भी ग्लिम्स इस फिल्म के निकल कर आए हैं उन सभी को देखकर ऐसा लगता है कि ये फिल्म एक ट्रेजर हंटिंग पर बेस होने वाली फिल्म है, जिस कंटेंट का मैं तो दीवाना हूँ। साथ ही साथ ऐसी फिल्मों में एडवेंचर भी भरकर होता है और बजट को तो भूलना भी नहीं चाहिए, क्योंकि उन्हीं सभी को मिलाकर एक अच्छा कंटेंट बनाया जाता है। और अब जबकि केजीएफ ने इस दरवाजे को कन्नड़ा इंडस्ट्री के लिए बहुत ही अच्छी तरीके से खोल दिया है, तो सारे के सारे मेकर्स भी उसका अच्छा खासा फायदा उठाकर ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट लोगों के सामने रखते चले जाएंगे, जिसमें अब पूरी के पूरी साउथ इंडस्ट्री लगी हुई है। बट बॉलीवुड कहाँ है उसका किसे भी अता पता नहीं, क्योंकि अभी उसकी प्रिपरेशन चल रही है और ऐसा ना हो कि उस रेस में अब बॉलीवुड सबसे ज्यादा पीछे रह जाए, क्योंकि ऑलरेडी उनकी तरफ से तो देर हो ही रही है और जैसे कंटेंट बॉलीवुड वालों की तरफ से निकल कर आ रहे हैं उसमें से काफी रेयरली कंटेंट अच्छे होते हैं तो कई ज्यादा खराब, क्योंकि अब उनके मेकर्स का ज्यादातर तो ध्यान ओटीटी के प्लेटफॉर्म पर फिल्मों को रिलीज करने का है, थिएटर में बिल्कुल भी नहीं। ऐसे में थिएटर की जगह तो साउथ इंडस्ट्री ही लेगी और हाँ हॉलीवुड वाले भी। बाकी बात रही किच्चा सुदीप की इस vikrant rona की फिल्म की, तो अभी के लिए तो उससे रिलेटेड मेरे पास ज्यादा डिटेल नहीं है, सिवाय इसके कुछ ग्लिम्स और ऑफिशियल रिलीज डेट के अलावा, जिसकी मुझे लगता है डिटेलिंग पर बात इस फिल्म के ट्रेलर के रिलीज के बाद ही करना चाहिए, क्योंकि टू बी कंटिन्यू का टैग हमें इसके रिलीज डेट के टीजर में भी मिला है, जिस बारे में अब आपकी राय मुझे कमेंट में चाहिए, क्योंकि अब वक्त है वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। मैं हूं अजीज शेख, मिलूंगा आपसे जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.